तो आजकल ना चारों ओर इतने प्यारे प्यारे फूल खिल रहे हैं ना फ्रेंड्स कि देख के ना मन ही लग जाता है कि हाँ इन्हें देखते ही रहें, देखते रहें। आप लोगों को होता है बताइएगा ज़रूर।
हेलो एवरीवन, जय सिया राम जी, राधे कृष्णा जी सबको। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि सभी बहुत अच्छे से होंगे। मैं भी ठीक हूँ, घर पे सभी ठीक है और हिमाचल में मौसम अच्छा है। और ये है मेरी नैनू। तो फ्रेंड्स आज के व्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है अभी शाम से। शाम के बज चुके हैं पाँच। गाय जो है मैंने सबको बाहर बाँध दिया है, वो घास खा रही है, दिखाऊंगी आपको।
मम्मा जी शक्कर कहाँ पर है? शक्कर
अभी ये है शक्कर, लो ले लो, मेरे हाथ में फ़ोन है ना इसमें।
हाथ में दे दो थोड़ी सी।
और अभी मैं हूँ हमारे किचन में, यहाँ पे बन रही है चाय। थोड़ा सा हो रहा है पानी गर्म और ये हो चुका है, उसको मैं निकाल लेती हूँ। हाँ गर्म हो गया। और डस्टर कहाँ है? ये देखिए जी, आपको ना दिखेगा नहीं अंधेरे में ऐसे। मैं फ्रंट कैमरे से कर रही हूँ ना, फ्रंट कैमरे में क्योंकि टॉर्च नहीं होती। ये है हमारा ईस्ट, इसको मैंने एक्टिवेट होने के लिए रखा हुआ था और बहुत दिनों से सार्थक की हो रही थी डिमांड, सार्थक की डिमांड हो रही थी मम्मा siddu खाने हैं, तो मैंने सोचा, ओहो, मैंने सोचा कि आज मैं बना ही लेती हूँ। और यहाँ पे साथ ही में मेरे पास एक केक का ऑर्डर भी है और वो कल सुबह जाना है, तो उसको भी मैंने यहाँ पे देखिए बेक करने के लिए लगाया हुआ है। अभी चेक कर लेते हैं, ये देख सकते हैं आप। देखिए अभी थोड़ा सा बीच में मुझे लग रहा है कि यहाँ यहाँ से थोड़ा सा अभी और होने की ज़रूरत है, इसलिए मैं इसको बंद कर दी। इसको ना मैं दो बार खोल चुकी हूँ, तो बार बार खोलने से क्या होता है ना, आ, ये जो केक फूल रहा होता है ना, बैठना शुरू हो जाता है। चलो कोई बात नहीं, अभी चाय में उबाली आ गई। नहीं, रोज रोज कौन खाता है?
मुझे तो मैगी मैगी तो अच्छी नहीं लगी तो क्यों?
हाँ, आटे सड़ जाती है।
ये तो नहीं आटा से फिर हाँ मैं भी पापा को पैसे मांगूँगी और वो मुझे पैसे देंगे और तब मैं लाऊँगी सॉस।
हाँ, आटे से, आटा ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स,
मम्मा।
तो फ्रेंड्स अभी है शाम का टाइम, मतलब शाम के चार बजे थे शायद, चार साढ़े चार हो गए थे। और यहाँ पे मैंने ना गेहूँ का आटा लिया हुआ है, सिंपल जो हम रोटी बनाने के लिए लेते हैं। तो सार्थक ना तीन चार बार मुझे बोल चुका था कि मम्मा मुझे ना siddu खाने हैं, siddu खाने हैं, और मैं ना मतलब बनाने का मुझे समय ही नहीं लग पा रहा था। तो मैंने यहाँ पे देखिए दो चम्मच जो इंस्टेंट ईस्ट होता है ना, वो यहाँ पे रख दिया था एक्टिवेट करने को। तो आप सोचेंगे कि इंस्टेंट ईस्ट को एक्टिवेट करने क्यों रखा, वो तो ऐसे ही भी अगर आप डालते हैं तो हो जाता है, लेकिन कई बार क्या होता है ना, चेक करना पड़ता है।
कई बार क्या होता है ना कि ईस्ट जो है पुराना हो जाता है तो वो ना मतलब अच्छे से एक्टिवेट होता ही नहीं है और हमारे siddu अच्छे से नहीं बनते हैं फूले फूले हुए। तो इसलिए मैंने अब यही सीखा है कि मैं पहले से इसको देख लेती हूँ कि ईस्ट जो है वो वो पुराना तो नहीं हो चुका है मतलब ख़राब तो नहीं हो चुका है। तो इसलिए इसको पहले से मैंने एक्टिवेट कर लिया था और यहाँ पे लगभग दो किलो आटा लिया हुआ है मैंने, दो किलो से थोड़ा कम होगा शायद। और इसमें ना मैंने हल्का हल्का सा मतलब डेढ़ की चम्मच नमक डाला है, अच्छे से मिक्स कर लिया इसको। और उसके बाद इसको कोसे गर्म पानी से हमें गूंथना होता है आटे को। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं गूंदना है, बिल्कुल गीला गीला सा गूंदना है, जैसा कि ब्रेड बनाने के लिए बिल्कुल गीला गीला सा आटा होता है ना, कुछ उस तरह का हमें इसे गूंदना होता है हल्के हाथों से। हल्के हल्के हाथों से गूंदेंगे तो बहुत अच्छा बनता है। तो देखिए अभी मैंने इसको गूंद लिया था और एक पतीले में मैंने ऑयल लगा लिया था और ऊपर से आटे को रख लिया। तो अभी आप देख सकते हैं आधे से भी नीचे है ये बिल्कुल। और इसको अभी हमें कवर कर देना है और इस आटे को लगती है बहुत ज़्यादा ठंड, तो इसको कोई भी कंबल वगैरह उड़ा के हमें रखना है। तीन से चार घंटे में हमारा आटा अच्छे से फूल जाएगा।
आप देख सकते हैं आटे ने ढक्कन को कितना ऊँचा कर दिया है।
हाँ
आटा आज एकदम अच्छे तरीके से फर्मेंट हुआ है।
और अभी इसको आती है स्टफिंग। ये मैंने तिल की स्टफिंग तैयार की है, इसमें हरा धनिया डाला है पीस के, कुछ काट के प्याज डालने हैं, अदरक और लहसुन की दो चार कर लिया, नमक है, जीरा है और थोड़ी सी हल्दी है, बस। सिंपल सादी भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे ना ये वाली ज़्यादा अच्छी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें अपने हाथों को ऑयल से ग्रीस करना पड़ेगा और साथ ही में ऐसे दिखाना।
तो फ्रेंड्स जो siddu होते हैं वो स्टीम्ड फ़ूड होता है, स्टीम करना पड़ता है। तो सबसे पहले स्टीमर को भी मैं यहाँ पे ग्रीस कर रही हूँ और उसके बाद अपने हाथों में भी अच्छे से ऑयल लगाऊंगी, क्योंकि इसमें हम बुरन वगैरह इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ये देखिए एक ही बारी में हमें आटा लेना है, जैसे मतलब एक siddu के लिए जितना एक बारी में आटा आता है ना, मतलब उतना ही यूज़ करना है। बीच में हमें ऐसा नहीं करना कि थोड़ा और ले लेते हैं। मतलब मैंने ये प्रैक्टिकली करके देखा है कि जिसमें हम इस तरह का आटा लेते हैं ना वो बहुत अच्छे बनते हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे स्टफिंग डाली है, ज़्यादा नहीं डाली क्योंकि ऑलरेडी गर्मियाँ हो चुकी हैं और तिल काफ़ी गर्म होता है। तो हमारे ना यहाँ पे तिल वाली ज़्यादा खाई जाती है या फिर जो पोस्त दाना होता है ना उसकी बनाई जाती है, मतलब उसकी ज़्यादा पसंद करी जाती है। तो अभी देखिए बिल्कुल इस तरह से स्टफिंग भर के हमें इसको स्टीमर में डालते जाना है। तो एक बारी में ना सिर्फ तीन ही आती है इसमें एक डब्बे में। तो यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ मैं, देखिए बीच में चेक कर रही थी कि फूल रही है कि नहीं, तो देखिए कितनी डबल हो गई है अपने साइज़ से। और इसमें मैंने ऊपर टावल इसलिए लगाया है ताकि ऊपर से जो स्टीम बन रही है ना उसकी बूंदें हमारी siddu पे गिर के उसको ख़राब ना करें। तो आप चाहे तो इसको तवे पे भी लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने फ़ोटो क्लिक करी थी एक, लेकिन आज मैं ऐसे वाली बनाने वाली थी, बहुत टेस्टी बनी थी।
तो ये डिश जो है ना हिमाचल की ट्रेडिशनल डिश है और लगभग पूरे हिमाचल में ये बनाई जाती है, कुछ एक जगहों को छोड़कर हमारे यहाँ तो बनाई जाती है, ये ख़ास त्योहारों में बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी। और ये देखिए आपको दिखा रही हूँ कितनी स्पॉन्जी बनी है, बिल्कुल जैसे बंद आते हैं ना बाज़ार में वो वाले, और वो मीठे होते हैं, ये नमकीन है। और इसको खाया जाता है घी के साथ हमारे यहाँ। आप चाहें तो पुदीने की चटनी के साथ भी खा सकते हैं, उसके साथ भी बहुत ज़्यादा यम्मी यम्मी लगती है। और यहाँ पे मैं ये खाने के लिए निकाल रही थी तो आ, मेरा जो फ़ोन है ना वो उस टाइम बच्चों ने ले लिया था गेम खेलने को, तो मैंने यहाँ पे दूसरे फ़ोन में यहाँ पे बनाई थी वीडियो। और यहाँ पे देखिए आपको दिखा रही हूँ siddu का टेक्सचर, और ये खाई थी, बहुत ज़्यादा टेस्टी थी। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और यहाँ पे मैंने आपसे कहा था ना कि मेरे पास केक का ऑर्डर भी था, तो देखिए यहाँ पे केक जो है उसको मैं बनाने लग गई थी और बच्चे जो है ना वो मेरे पास यहाँ पे देखिए आगे पीछे दौड़ रहे थे। और मैं आपको यहाँ पे क्रीम दिखा रही हूँ, क्रीम का टेक्सचर, इसको बोलते हैं बिल्कुल स्टिफ पीक वाली क्रीम, और जो कि बिल्कुल भी हमारे चम्मच से ना छूटे ऐसी क्रीम। तो फ्रेंड्स हाफ़ के जी केक का ऑर्डर था और स्ट्रॉबेरी केक का ये फ्लेवर था। और यहाँ पे खाना खुना वैसे सबने खा लिया था, रात का समय है, लेकिन बस मेरे बच्चों का ये है ना कि जब तक मैं काम करती रहती हूँ, केक बनाती रहती हूँ, तो बस मेरे आगे पीछे यहीं घूमते रहते हैं। और बाकी सब लोग भी अभी यहीं पे, क्योंकि किचन में ही मैं यहाँ पे केक बनाती हूँ, तो किचन में आपको सब लोग इधर उधर घूमते हुए दिख जाते हैं। तो मैंने फास्ट मोड में वीडियो यहाँ पे बनाई थी क्योंकि फ़ोन में ना स्पेस नहीं होती है, कई बारी क्या हो जाता है, और मुझे ना वीडियो एडिट करने का ही टाइम नहीं लग रहा। जो मैंने केक की वीडियो बना के रखी हुई है ना, और अगर मैं उनको डालूँगी तो फ़ोन में थोड़ी स्पेस खाली हो जाएगी, बट आजकल बहुत ज़्यादा बिज़ी चल रही हूँ। और कैसी लगी आप लोगों को मेरी वीडियो बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में, और देश के किस कोने से आप मेरी वीडियो देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे देखिए सबकी सोने की तैयारी हो रही है, कोई अपना पानी ले जा रहा है, कोई दूध ले जा रहा है, मतलब सबका अपना अपना जो होता है ना रूटीन। इस टाइम मैंने जो मतलब बर्तन वगैरह सारे धो के साफ़ करके क्लीन करके रख लिए हैं, सारा काम जो होता है ना मेरा वो पूरा टिच हो चुका है, बस मुझे सिर्फ केक बना के और उसको अच्छे से पैक करके रखना था। तो ये देखिए सार्थक फिर से आ चुका है यहाँ पे। मतलब बच्चों को ज़्यादा ये रहता है कि केक बनने के बाद जो कुछ बचेगा वो हम लेंगे, तो वो सोते नहीं हैं जब तक कि मैं केक बना नहीं लेती। और आप सोचेंगे कि केक घर में बनता है तो बच्चों के लिए तो भाई मतलब बच्चों के लिए बनाती हूँ मैं, लेकिन भाई हर रोज़ कौन खिलाएगा ये केक? ये केक मतलब हर रोज़ खाना अनहेल्दी है। जी हाँ <laughs> मतलब कभी-कभी तो चलता है कि पंद्रह बीस दिन में, महीने में, या फिर चलो हफ्ते पंद्रह दिन में भी चलता है, बट अगर आपको रोज़ खिलाना है तो भाई रोज़ के लिए तो मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा, बच्चों को शुगर प्रॉब्लम हो गई तो <laughs> तो नहीं देती मैं बहुत ज़्यादा तो। और यहाँ पे साथ साथ वेट भी चेक कर रही थी, क्योंकि वेट चेक करना बहुत ज़रूरी होता है हमें। और जब भी आधा किलो का केक बनाने लगती हूँ ना तो थोड़ा ज़्यादा ही हो जाता है। अभी तो भाई कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा थोड़ा बहुत हो जाए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अच्छे से मैं इसकी साइड से भी फिनिशिंग दे रही हूँ और मैंने इसमें जो कॉम्ब होता है ना उससे भी कॉम्ब कर लिया, साथ ही मैं वेट भी चेक करके देख लिया। तो ये 512 ग्राम तो ऑलरेडी यहाँ पे हो चुका था। अभी मैंने देखिए दो चम्मच ले लिया है यहाँ पे न्यूट्रल जेल। तो न्यूट्रल जेल की मैंने बड़ी बाल्टी लेकर रखी है, बट उसमें से ना मैं छोटे बॉक्स में को डालती हूँ क्योंकि बार बार खोलते हैं ना तो कई बार क्या होता है कि उसमें हवा लग जाती है तो ख़राब होने का डर रहता है। तो अभी मैंने यहाँ पे इसमें डाल दिया है स्ट्रॉबेरी इमल्शन, थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको अच्छे से मिक्स करी और देखिए मेरे दोनों छुटकू शैतान कुछ ना कुछ उनकी आपस में पंची चल रहती है। ये देखो ना, ये कुछ आपस में बात कर रहे थे, अब मुझे ध्यान नहीं है कि क्या बातें इनकी हो रही थी। तो अभी न्यूट्रल जेल को मैंने पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है और यहाँ पे देखिए केक के साइड में मैं ड्रिपिंग जो है वो इससे दे रही हूँ। ड्रिपिंग देने के बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है पाइपिंग बैग फिर से। उसमें पहले मैंने वन एम नोज़ल सोचा था डालने को, बट दोबारा मैंने थोड़ा प्रोग्राम चेंज कर दिया था। अभी मैंने रोज़ बनाने वाली जो होती है ना
वो वाली नोज़ल इसमें लगाई है। और आजकल ना मेरी ये वाली जो नोज़ल से मैं रोज़ बना रही हूँ ना, वो बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है, सबको बहुत पसंद आ रहा है जिन जिन को मैं ये बना के दे रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसमें ब्लू कलर की क्रीम फिल करी और ब्लू कलर भी ऐसा है कि इसमें मैं डबल शेडेड इफ़ेक्ट जो है वो देना चाह रही हूँ। यहाँ पे ना स्टार्टिंग स्टार्टिंग की, की क्रीम में देखिए ज़्यादा ब्लू आ रहा है, लेकिन ये ना हाइड हो जाएगा क्योंकि जब इसके ऊपर दूसरी वाली लेयर आएगी ना तो ये इतना दिखेगा नहीं। तो ये देखिए ये वाला ना मैंने जिन जिन को भी दिया है फ्लावर बना के, बहुत पसंद आया है सभी को, बहुत सुंदर लगता है देखने में और मतलब आसान भी है बनाने में। इसके लिए कोई फ्लावर नेल की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट टर्न टेबल पे भी बना सकते हैं।
तो इस केक की फुल वीडियो जो है वो आएगी मेरे सेकंड चैनल पे, उस पर ज़रूर देखिएगा। और लास्ट में ये केक बहुत सुंदर बन के तैयार हुआ था। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का व्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो siddu को ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा, बहुत टेस्टी लगती है, टेस्टी एंड हेल्दी। आप चाहें तो नाश्ते में खाएं, चाहे आप उसको लंच में खाएं, चाहे आप उसको डिनर में खाएं, चाय के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए आज के व्लॉग का एंड यहीं कर रही हूँ, मिलूंगी आपसे एक और नई वीडियो में। तब तक खाते पीते रहिए, मस्त रहिए और जय सिया राम।